हाथ के अंगुठे में किस धातू का चल्ला पहनने से छे बड़े लाब मिल सकते हैं यह जानेगे पंड़जी से बताइए पंड़जी अब चल्ला कौन सी धातू का पहने जिससे रातो रात किस्मत भी बदल जाए और ग्रहें भी ठीक हो जाए और अंगुठे का जो और उखसे बसे पादो वेके बारे मुद्ध नेवेिट इनका क्या पूछना है इनकी तो चादी दो बीडय हो आुझ क्यों नहीं कहता है कि इनका क्या पूछना इनका तो सोना है चांदी क्यों कहते हैं लोग चांदी हमारे सनातन धर्म में बहुत सुद्ध मानी गई है सोना तो माना गया है कि यह आपका खो जाए तब भी आपका बुरा हो जाएगा और अगर आप सोना पा जाए तब भी आपका बुरा हो जाएगा दोनों आपके लिए असुप संकेत हैं उसका मिलना और खोना लेकिन चांदी के लिए इसी कुई बात नहीं है चांदी केवल सुभता का प्रतिक है तो हाथ के अंगुठे में चांदी का छला पहनने से सबसे पहला लाफ जो मिलता है वो ये कि मानसिक तनाव दूर होता है अगर आपकी जन्मकुंदली में चंद्रमा सनी साथ हो या सनी की द्रिष्टी चंद्रमा पर पढ़ती हो तो फोरण चांदी का छला बनवा करके और उसे दाहिने हाथ के अंगुठे में पहन लीजिए चांदी चंद्रमा से संबंधित है शुक्र से भी संबंधित है शुक्र और चंद्रमा से संबंधित धातू चांदी है तो चांदी अपने आप में एक प्रकार से एंटीबायेटिक का प्रयोग करता है शरीर को ठंधा रखने में अहम भूम क्या निभाता है तो हमारे सरीर की रोग प्रतिरोधक छमता चांदी का छला धारन करने से बढ़ती है ये कागरता और आत्मिस्वास में बिर्धी होती है जिन लोगों का बैबाहिक जीवन ठीक नहीं चल रहा है उन लोगों को भी चांदी का छला अपने दाहिने हाथ के अंगुठे में जरूर पहनना चाहिए या फिर गले में चांदी की सुंदर सी चेन धारन करनी चाहिए सुक्र को मजबूत करने के लिए भी अंगुठे में चांदी का छला पहना जाता है इस बात का पूर्ण रूपें ध्यान दें अगर सुक्रग्रह के कारण निर्बल होने के कारण अंगुठा बड़ा दुबला पतला तेना मेड़ा है अंगुठे की सनरचना प्यारी नहीं है आकरसक नहीं है और ये सुक्रपरवत दबा हुआ है तो इस दोस को मिटाने के लिए भी चांदी का छला आपको सुक्रवार या सोमवार को दाहिने हाथ के अंगुठे में धारन करना चाहिए इसका लाब मिलेगा जैमा बिंदिवास में